देखते हैं आज आपका दिन पैसर देगा वरिशब सयोगी समय चल रहा है कई दिनों से चली आ रही परिशानी का निदान हो सकता है नोकरी में पदोन नती के योग है समय का लाब लें और बविश्य को बहतर बनाए दुकत समाचार प्राप्त हो सकते हैं मिथुन किसी अन्य के विवाद में आप ने बोलें अन्य था मुसीबत में फ़स सकते हैं वहन खरीदने का मन है जो जल्द पूरा होगा साइत्यकार रंगमंच से जुड़े लोग लेखक कभी इन लोगों की कीर्टी में व्रद्धी होगी करक राजकारे से जुड़े जातक लाप प्राप्त कर पाएंगे यदि आप रादनीती में प्रवेश करना चाते हैं तो यह सई समय है आज आपको कोई धुका दे सकता है न्याय पक्ष मजबूत होगा सीह ग्रहों की दशा आपके अनुकूल है रुके कारियों में गती आएगी पुराने विवाद आज सुलत सकते हैं अपने वाके चातूर्य से काम बना लेंगे आर्थिक लाप होगा न्याय प्रकरण का फैसला पक्ष में होगा कन्या निवेश से लाप होगा आपके वेवार में थोड़ा प्रेम भी दर्शाएं किसी बास से मन ही मन मन्थन चल रहा है समय के साथ सब सामान्य हो जाएगा निजी वेवारों में कड़वाहट आ सकती है तुला शारिरिक कष्ट रहेगा प्रिये जन से मुलाकात होगी संतान सुक की प्राप्ती होगी पिता के साथ समय व्यतीत होगा एवं महत्वपूर्ण विशय पर चर्चा होगी वहान का सुक आज मिल सकता है व्रश्चिक आप जो कहते हैं उसे पूरा भी करें आलसी रवये के चलते आप पीछे रह जाएंगे पूर्ण जी निवेश के लिए समय अनुकूल है शिक्षा के शेत्र से जुड़े जातकों के लिए समय मिश्रित फलदाई है नियाय पक्ष मजबूत होगा धनू संगर्ष पूर्ण समय का अंत होगा पुरोसियों से संबन मधूर बनाए पुरानी सोच को त्यांगे आज के युग में जीए पूर्व में किये निवेशों से लाब होगा अपना कर्म कीजिये और व्यवार के प्रती चिंतित रहे यात्रा के योग बन सकते हैं मकर पराक्रम में व्रद्धी होगी कारे पद्धती बदलने से लाब होगा रिष्टेदारों का आगमन हो सकता है विरोधी पारास्तोंगे फ्रेम प्रकट करने का उचित समय है कुम्ब अंजान लोगों पर भरोसा न करें कारोबार के चलते यात्रा होगी नए व्याफसाइक सौदे लाब दायक रहेंगे पूंजी निवेश करते समय पूंड जानकारी लेवे रुके कारी यथावत रहेंगे धार्मिक लाब मिलेगा मीन नए व्याफसाइक को शुरू करने में समय लगेगा व्याबार कुशलता से व्याबार में सफलता प्राप्त करेंगे संतान की तरब से चिंता रह सकती है व्याबारी कारे से की गई यात्रा लाब प्रत्ध होगी